हेलो हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं कि जो NIELIT के एग्ज़ाम होने हैं जनवरी 22 में o level के, तो उसमें जिन भी बच्चों को exam form भरने थे तो स्टूडेंट परेशान थे क्योंकि जो है exam form वाला पोर्टल खुल नहीं रहा था। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि exam form वाला पोर्टल ओपन हो गया है और अब जो है exam form फिल होना शुरू हो गए हैं। तो आज के वीडियो में हम यही बात करेंगे कि exam form जो है कैसे आप भर सकते हैं, exam form के लिए जो है इसकी last date क्या है, कब तक ये फिल हो जाएंगे और exam form का जब फिल हो जाएंगे बाकी पेपर आपके कब से होंगे। और इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि आप exam form कैसे फिल कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को हमारे सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना ना भूलिएगा। और इसके अलावा एक बात और कि जो है जो Python और web designing के New Batches जो 10 नवंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, और अगर कोई भी इंटरेस्टेड हो ज्वाइन करने के लिए तो ये कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए हुए हैं और ये वेबसाइट आपको दिख रही है www.eclacademy.com। वहाँ पर आप जाके मेक एन इंक्वायरी पे जाके आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं अगर कोई भी ये कोर्सेज ज्वाइन करना चाहता हो, जो आपके web designing का बैच है या Python का बैच है। ये क्लासेस जूम पे चलेंगी और ये करीब दो महीने का पूरा कोर्स होगा, 40 लेक्चर्स होंगे जिसमें हम पूरा जो है Python और पूरी web designing कवर कराने वाले हैं, क्योंकि यही दो पेपर मुश्किल होते हैं। तो चलिए आज के टॉपिक पर बढ़ते हैं और बात करते हैं कि जो o level का आपका एग्ज़ाम होना है, इसका exam form कैसे फिल किया जाएगा और कहाँ पर जाके आपको फिल करना है। तो इसके लिए आपको जो है ये NIELIT की वेबसाइट आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको आ जाना है और यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको ये जो है यहाँ पर आप आएंगे इस वेबसाइट पर, तो यहाँ पर ये यहाँ पर अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं दिखा रहा है, अभी हम आपको दिखाते हैं। Exam form भरने के लिए आपको यहाँ पे आना पड़ेगा। यहाँ पे आप कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे अपनी यूज़र आईडी डालेंगे, जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है, और पासवर्ड डालेंगे और ये कैप्चा जो लिखा है वो डालेंगे, उसके बाद लॉगिन करेंगे। तो जैसा ही जब जब भी आप लॉगिन करेंगे, ये एक स्टूडेंट की आईडी पासवर्ड है इसलिए हम शेयर नहीं कर रहे हैं, हम आपको लॉगिन करके सीधे दिखा देते हैं कि जब आप लॉगिन करेंगे तो आप जिस विंडो पे पहुंचेंगे आ रहे हो तो यहाँ साफ साफ जो है 8 नवंबर से देखिए यहाँ पर शुरू हो रहे हैं। 8 नवंबर से जो है आपका शुरू हो गया है, तो आज 8 नवंबर है, ठीक है ना। और इसके अलावा जो है आपका ये जो exam form कब तक भरे जाएंगे, जैसा हमने बताया था कि exam form की भरने की last date तो 6 दिसंबर है, लेकिन आप जैसा जानते हैं कि NIELIT का सर्वर प्रॉब्लम करता है, तो इसलिए सभी लोग आ, हर हाल में जो है नवंबर में ही अपने exam form भर लीजिए, खुद फिल कर लीजिए, या फिर आप आप किसी इंस्टीट्यूट में करते हो वहाँ पे जाके फिल करा लीजिए, या जो तरीका हम बता रहे हैं उस तरीके से आप खुद भी घर बैठे अपने फ़ोन से ही फिल कर सकते हैं, कहीं जाने की ज़रूरत आपको नहीं है, ठीक है ना। फिर ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये आपका यहाँ पर आप कैसे जो है इसका जो टाइम टेबल है वो कैसे प्रिंट कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये टाइम टेबल आपका खुल गया है, ये है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि देखिए जो पहला पेपर आपका होना है, तो पहला पेपर देखिए तमाम लोग होंगे जो चारों पेपर भरेंगे, तमाम लोग होंगे जो जो है आपके सिर्फ पहला पहला और दूसरा भरेंगे। तो जो पहला पेपर होना है वो सत्रह जनवरी को होना है। तो देखिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और नेटवर्क बेसिक्स का है, ये पहला है, ये सत्रह जनवरी का होगा, आफ्टरनून मतलब ये दो से पाँच में होता है। और ये दूसरा पेपर होगा अट्ठारह जनवरी 2022 में, ये web designing और Publishing का है। और ये तीसरा पेपर आपका उन्नीस जनवरी को होगा और चौथा पेपर आपका बीस जनवरी को होगा। तो और फिर प्रैक्टिकल उनतीस और इकतीस के बीच में होंगे। तो मतलब है कि ये भी क्लियर है कि आपका पेपर जो है वो जनवरी में ही होना है, पेपर की डेट आगे नहीं बढ़नी है। इसलिए सभी लोग अपनी तैयारी बहुत अच्छे से जो है शुरू कर दें, ठीक है ना। तो ये तो बात होगी कि पेपर आपका कब से होगा। अब इन पेपर्स के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है इस पर आते हैं। तो इन पेपर के लिए अप्लाई कैसे करना है, तो इसके लिए हम आ जाते हैं और यहाँ पर हम आ गए और यहाँ पर हम अपने ऑनलाइन वाली विंडो पे आ जाते हैं। और ये पेपर पे अप्लाई करने के लिए आपको ये जो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा है, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये जो है क्लिक, ये जो आपको ऑप्शन दिख रहा है click on this link to apply for exam, ठीक है ना। आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे, देखिए ये यहाँ पर कैसे आए हैं, आप लॉगिन करने के बाद आईडी पासवर्ड आपने डाला है तब यहाँ पे पहुंचे हैं, ठीक है ना। अगर आपको नहीं पता है कि आप आईडी पासवर्ड कैसे बनाएं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो है एक वीडियो पहले बना रखा है कि कैसे आप आईडी बनाएं, ठीक है ना। तो आप उसको जाके देख सकते हैं। आपके पास उसके लिए बस आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, आप अपनी आईडी जनरेट कर सकते हैं। तो वो वो जो है वो आप वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में देख लें। तो जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको आप यहाँ पर पहुँच जाएंगे। जो है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये जो कि यहाँ पर आपको हिंदी इंग्लिश देना होगा। इसके अलावा यहाँ पर आप जो है सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप फीस जो है कैसे पेमेंट करना चाहते हैं, ऑनलाइन पेमेंट ही करेंगे। अगर आप थ्रू इंस्टीट्यूट के ज़रिए करना चाहते हैं तो यहाँ पर ये इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो है एग्ज़ाम सेंटर है, तो एग्ज़ाम सेंटर की चॉइसेस हैं। यहाँ पर आप जो भी एग्ज़ाम सेंटर लेना चाहें वो आप एग्ज़ाम सेंटर यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर ये लखनऊ, ज़्यादातर लोग अगर आप लोग लखनऊ के आसपास के हैं तो लखनऊ लेंगे, बाकी आप यूपी में कहीं के भी हों, जहाँ के भी हों लखनऊ यूपी में, वहाँ का आप सेंटर आप जो है आराम से यहाँ पे ले सकते हैं। अगर कोई जो है कानपुर का है तो कानपुर ले सकता है, लखनऊ का है तो लखनऊ ले सकता है, ये चॉइस है, ठीक है ना। फिर इसके बाद यहाँ पर दो पेपर हैं, ये एम वन आर फाइव, ये एम टू आर फाइव। यहाँ पे आप जैसा देख पा रहे हैं कि जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं यहाँ पे ये अमाउंट बढ़ बढ़ रहा है। अगर आपको दो पेपर भरने हैं तो आपको यहाँ पर सोलह सौ रुपये फीस लगेगी, ठीक है ना। और अगर आपको जो है मान लीजिए चारों पेपर किसी को भरने हैं, ठीक है ना, तो चारों पेपर की फीस जो है इकतीस सौ रुपये यहाँ पे लगेगी, ठीक है ना। लेकिन इसमें प्रैक्टिकल भी भरना है आपको, तो प्रैक्टिकल में तो टोटल छत्तीस सौ रुपये फीस लगेगी। तो ये दिख रहा है ज़्यादातर बच्चों को जो फर्स्ट सेमेस्टर वाले होंगे जिनको ये प्रोसीजर नहीं पता होगा, वो ज़्यादातर दो ही पेपर भरना है। तो आप लोगों की जो एग्ज़ाम फीस लगनी है वो आपकी जो है यहाँ पर ये प्रैक्टिकल वाला हटा दीजिए, तो ये पहला दूसरा भरना है, क्योंकि प्रैक्टिकल आप तभी दे सकते हैं जब अपने चारों पेपर दिए हों। तो ये हो गया, ये सोलह सौ रुपये आपकी फ़ीस लगनी है। तो ये तो बात हो गई। और इसके बाद आप जाएंगे और सबमिट करेंगे, और सबमिट करने के बाद फिर जो है ऑनलाइन अगर आप पेमेंट करेंगे तो यहाँ पर जो है ये ऑनलाइन पेमेंट वाला ऑप्शन लेंगे, फिर आप जो है अपने कार्ड की डिटेल डाल डाल कर वो पेमेंट कर सकते हैं। और बाकी आपको और डिटेल में जानना हो तो और डिटेल में जानने के लिए हमने आपको बता रखा है कि ये इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और वहाँ पर आप जाइए, वहाँ पर हमने एक वीडियो बना रखा है जिसमें हमने एक स्टूडेंट का पूरा फिल करके दिखाया है, ठीक है ना। तो आपको किसी भी तरीके की कोई परेशानी वहाँ पर नहीं होनी है और वो स्टेप बाय स्टेप आप पूरा फॉलो करिए और उससे आप जो है पूरा जो है exam form वहाँ पर आप बड़े आसानी से फिल करके कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और अगर आपको जो क्लासेस, जो न्यू बैच Python और web designing का शुरू हो रहा है 10 नवंबर से, जिसकी टाइमिंग करीब जो है वो शाम को पाँच पाँच के आसपास शुरू होगा, पाँच या साढ़े पाँच से होगा, और अगर Python होगा तो वो छः के आसपास होगा। तो इसी तरीके से पाँच और छः में है टाइमिंग, तो ये दोनों के अलग अलग हैं, पाँच से सात के बीच में ही दोनों होने हैं। तो जिसको भी कांटेक्ट करना हो, अगर कोई भी इंटरेस्टेड हो जूम वाली क्लासेस के लिए, तो यहाँ पे कांटेक्ट कर सकता है। ये नंबर है और ये आपकी वेबसाइट है, यहाँ पे मेक एन इंक्वायरी का ऑप्शन है, वहाँ पे एक इंक्वायरी करिए और जो है आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना काफ़ी था, फिर नेक्स्ट डे नए वीडियो के साथ मिलते हैं। Take care.